Hello my beautiful soul family, hope you all are very fine and enjoying your life. Welcome to this channel the Sun Tarot 7777. So आज का जो हमारा टॉपिक है जिसमें आपको ये पता चलने वाला है कि आपके जो मन में चल रहे पर्सन हैं, क्या आप दोनों एक हो पाएंगे या नहीं। ठीक है, तो इस चीज़ को जानने के लिए आपको क्या-क्या जानना पड़ेगा वो मैं आपको बता रही हूँ। देखिए क्या-क्या चीज़ें हैं जो मैं आपको बताऊंगी जिसके थ्रू आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि आप दोनों एक हो जाएंगे। सबसे पहले कि जिस इंसान का इंटेंशन प्योर होगा ना, तो वो आपके लिए कुछ भी कर गुजरेगा। तो देखेंगे कि इस पर्सन का क्या इंटेंशन है आपको लेकर और ये पर्सन सच में आपके लिए क्या सोचते हैं, आपके लिए क्या फील करते हैं, उनकी करंट फीलिंग क्या है, ठीक है, उनका क्या नेक्स्ट एक्शन हो सकता है। मे बी हो सकता है कि वो भी कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, तो हो सकता है आगे आने वाले टाइम मिले। तो मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताऊंगी, ठीक है, जैसे कि उनका क्या हो गया करंट एक्शन, उनका क्या ओवरऑल व्यू है, आपके अंदर क्या good qualities bad qualities notice करते हैं, वो इस रिलेशनशिप में क्या चेंजेस देखना चाहते हैं, वो आपके अंदर क्या चेंजेस देखना चाहते हैं। साथ साथ मैं ये भी बताऊंगी कि आपका क्या इंटेंशन है, आप इस चीज़ को लेकर क्या सोच रहे हो, इस पर्सन को लेकर क्या सोच रहे हो, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट कि आप दोनों तो क्या सोच रहे हो तो चलता है, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये यूनिवर्स, यूनिवर्स क्या सोच रहा है, यूनिवर्स जो है आप दोनों को क्यों मिलवाया है, ठीक है, आप दोनों के बीच का जो कनेक्शन है वो आखिर क्या है, सोलमेट कनेक्शन है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, ये कौन सा कनेक्शन है, वो सब कुछ मैं आपको इस रीडिंग में बताऊंगी। बहुत डिटेल एंड बहुत ब्यूटीफुल एंड बहुत इंपॉर्टेंट ये रीडिंग होगी। और आपके मन में जो चल रहे पर्सन है उसको सोचकर आप देख सकते हो, जैसे कि आपके कोई क्रश हो गए, ठीक है, हो सकता है आप दोनों एक दूसरे के लिए क्रश हो लेकिन बातें नहीं बताते हो एक दूसरे को, फीलिंग नहीं बताते हो। हो सकता है कि आप लोग मैरिड पर्सन हो, किसी और मैरिड पर्सन के लिए देख रहे हो, या फिर अपने हस्बैंड वाइफ के लिए आप देख रहे हो, या फिर हो सकता है आपका डिवोर्स हुआ है, डिवोर्सी हो, या फिर हो सकता है फर्स्ट सेकंड थर्ड मैरिज, जो भी है आप लोग सभी लोग देख सकते हैं। मन में जो चल रहे पर्सन है उनको सोचकर आप आराम से देख सकते हैं कि क्या आप दोनों का कोई फ्यूचर है या नहीं, ठीक है। फ्यूचर जानने से पहले आपको ये भी जानना पड़ेगा कि वो सोचते क्या है, तो सोचेंगे जैसा तभी तो वैसा ही कुछ रिजल्ट होगा ना, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। सो, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेंबर बन जाइए। और एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि कुछ लव लेटर होंगे, कुछ अनकही बातें होंगी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि आपके पर्सन आपको क्या अनकही बातें बताना चाह रहे हैं जो कि बताते हैं नहीं, वो यहाँ पे खुलासा हो जाएगा। कुछ सॉन्ग्स वो डेडिकेट करना चाहते हैं वो भी मैं आपको बता दूंगी, सॉन्ग्स, ब्यूटीफुल सॉन्ग्स उनके तरफ से आपके लिए, और जो भी लव लेटर होंगे। ऑल राइट, और Personal Reading के लिए आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। और अगर आपको कोई नंबर मिलता है तो बिल्कुल अवेयर रहना है, क्योंकि वो सारे लोग कौन है, फ्रॉड है, ठीक है। आप लोग सिर्फ और सिर्फ मेरे Gmail के साथ कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टा आईडी का लिंक दिया है, उसे क्लिक करके आप मेरी जेन्युइन इंस्टा आईडी पे पहुंच सकते हो और Personal Reading के लिए बातें कर सकते हो। और राइट, रीडिंग आपकी टाइमलेस है, मतलब जब भी आपके सामने आएगी उस वक्त की मैसेज होगी, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन देकर ही जाएगी। फर्स्ट सेकेंड थर्ड मैरिज वाले हो, मेल फीमेल हो, सिंगल मिंगल जो भी है आप लोग आराम से देखिए। L G B T Q community है, सभी लोग देखिए, कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। आपके मन में जो चल रहे पर्सन है, प्यार करते हो आप, आपको पूरा हक बनता है जानने का कि वो आपके लिए क्या सोचते हैं और क्या इंटेंशन रखते हैं, कि फ्यूचर आप लोगों का है भी या नहीं, या फिर समय बर्बाद कर रहे हो। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आप अपने आप को पहले ही सिक्योर कर लो, अपने फीलिंग को पहले ही सिक्योर कर लो, प्रोटेक्ट करो अपने आप को, ये आपका फ़र्ज़ बनता है। ऑलराइट, ओके, सो अब मैं आपको बताऊंगी कैसे आपको अपने नंबर को सिलेक्ट करना है। नंबर वन पे ये कार्ड है आपका, दिस वन। मैं पॉज करके भी दिखाऊंगी ताकि आप अपना समय लेके कार्ड सेलेक्ट कर पाओ। My beloved, this is for number one. Alright, intuitively select करना है। And second one is forgiveness, this is for number two. Alright, so भगवान ईश्वर जी जैसे लवाहे गुरु जिसे आप मानते हैं उनका नाम लीजिए, अपने पाइल को सिलेक्ट कीजिए, अपने नंबर को सिलेक्ट कीजिए, नंबर वन नंबर टू जो भी अच्छा लगे, ठीक है। और अब मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी, इसके बाद में मिलूंगी आपको आपके रीडिंग पे। हेलो नंबर वन, होप कि आप अपने इस ब्यूटीफुल कार्ड को सिलेक्ट किया होगा। My beloved, this is for number one. देखते हैं यूनिवर्स ने आपके लिए क्या प्लान किया है इस पर्सन के साथ, वो पर्सन आपके लिए क्या सोचते हैं, वो पर्सन आपके लिए क्या फील करते हैं और आप दोनों क्या एक हो पाएंगे या नहीं। So please God give me accurate message for my dear viewers. Channel पे नए हैं आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेम्बर बन जाइए इस तरह की ब्यूटीफुल रीडिंग्स के लिए। एंड Personal Reading के लिए आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, किसी भी टॉपिक पे Personal Reading आप लोग ले सकते हो, ठीक है। So please God give me accurate message. मेरे व्यूअर्स के पर्सन उनको कैसे व्यू करते हैं, कैसे फिजिकली व्यू करते हैं, कैसे देखते हैं, क्या फील करते हैं उनके लिए। Please God give me accurate message. This one, this one, okay, oh my god, that's great, बहुत ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन है। ओके ओके, सो यहाँ पे जो कार्ड्स आए हैं, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी, जब भी आप इस पर्सन के लाइफ में एंटर किए होगे या बात करते होगे या नहीं बात होती होती है या आपके क्रश है या फिर कुछ भी है, जब भी आप इस पर्सन के लाइफ में एंटर किए हो, इनको ऐसा लगा है ना कि अब मैं अकेला नहीं हूँ, अब मैं अकेला नहीं हूँ, ये आपके पर्सन फील करते हैं, ठीक है। आप मेल हो फीमेल हो अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, लेकिन यहाँ पे ये बहुत ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन आया है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको माय बिलव्ड इसलिए बोल रहे हैं, जो आपने कार्ड सेलेक्ट किया उसके थ्री थ्रू ये दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन है वो आपसे सच में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड दिखाई दे रहे हैं। अब ये अट्रैक्शन है या लव है या फिर इन्फैचुएशन है, वो सब कुछ क्लियर हो जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा यहाँ पे इंफॉर्मेशन यही है, अगर आप किसी से प्यार भी करना अगर शुरू करते हो ना, लव पार्टनर की बात की जा रही है, तो पहले एक अट्रैक्शन से ही शुरुआत होती है। उनके नेचर, उनके हाव भाव, उनकी बातें, उनका जुल्फ़ें, ठीक है, उनके जुल्फ़ों का लहराना, तो वो सारी चीज़ें जो है देख कर ही जो है अट्रैक्शन की वजह से ही पहले शुरुआत होती है। देन क्या होता है, देन आप लोगों की बात बनती है, ठीक है, तो ये चीज़ है। तो सबसे पहले जब भी आप इस पर्सन के लाइफ में इंटर किए होंगे तो ये ना यहाँ पे आपको एक, एक गार्जियन एंजल की तरह माने होंगे। इनको ऐसा लगा होगा कि अब मैं अकेला नहीं हूँ, अब मैं अकेली नहीं हूँ, ये मेरे लाइफ में आ चुका है। और मुझ ऐसा कुछ आपको बहुत स्ट्रांग जैसा आपको भी फील होता होगा और इनको भी ऐसा फील होता है कि कोई ना कोई पर्पस तो है, भगवान ने कुछ ना कुछ ऐसा प्लान तो किया है, इस वजह से ये मेरे लाइफ में आए हैं, इस वजह से ये मेरे लाइफ में आई हैं, ऐसा इनका सोच है। तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है कि ये जो पर्सन है आपको लेकर बहुत ज़्यादा अच्छा फील करते हैं। जिस तरीके से ये पर्सन आपको लेकर ऐसा फील करते हैं जब आप इनके लाइफ में होते हो ना, तो उनको ऐसा लगता है कि मैं अलोन नहीं हूँ, मैं अकेला नहीं हूँ, मैं अकेली नहीं हूँ, मैं खुश हूँ, मैं बहुत अपने लाइफ को अच्छे से जी रहा हूँ, इस तरह का इनका सिचुएशन हो जाता है। और जिस वक्त आप इस पर्सन को छोड़ के चले जाते हो, जिस वक्त इनसे आपकी बातें नहीं होती या झगड़ा हो जाता है या कुछ भी हो जाता है, डेफिनेटली ये पर्सन बहुत अकेला फील करने लगते हैं आपके बिना, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। तो इनका जो खुशी है, इनका पीस ऑफ माइंड है, वो आपके आने जाने पे डिपेंड करता है। जैसे कि अगर आप इनके लाइफ में हो तो ये बहुत पीसफुल है। हो सकता है वो चीज़ दिखाते नहीं, वो चीज़ प्रिटेंड नहीं करते, लेकिन ये पर्सन है, ये पर्सन खुश है अगर आप इनके लाइफ में हो तो। और इनके लाइफ में नहीं हो, बातें नहीं कर रहे हो, ये खुश नहीं है। ये सिंपल सी मैसेज है, ये कार्ड ये सिंपल सा इन्फॉर्मेशन दे रहा है। और कहीं ना कहीं एक चीज़ ये कार्ड के थ्रू आपके पर्सन आपको एक बात बताना चाह रहे हैं। वो ये कहना चाहते हैं ना कि अगर तुम्हें दिन प्रतिदिन मुझ पर शक हो रहा है, मुझ पर शक करती हो या करते हो, तो ये शक करना बंद कर दो। ये कहना चाहते हैं कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी हूँ और मैं किसी का नहीं हूँ, ठीक है। ये अभी आप दोनों के बीच में थोड़ा अप्स एंड डाउन्स है, तो पहले ये अप्स एंड डाउन्स मुझे ऐसा लग रहा है कि इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है और मैं हूँ, मैं आपको गाइड करूँगी जिसके थ्रू आप लोग ये सारी चीज़ें ठीक कर सकते हो। तो आपके जो पर्सन है वो आपके मन में जो कमी चल रही है इस रिलेशनशिप को लेकर, आपको ऐसा लगता होगा कि ये बहुत ज़्यादा कमी दिखा रहे हैं अपने तरफ से, कुछ नहीं है इनके मन में, तो ये जो आपकी कमी है उसको कंप्लीट करना चाहते हैं, ख़त्म करना चाहते हैं। ये दुखी हैं आपके नेचर से। आपका अच्छा नेचर, बहुत सारा चीज़ें इनको पसंद है, वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन ये चीज़ इनको पसंद नहीं है कि आप इनको लेकर बहुत गलत सोचते हो। आपको ऐसा लगता होगा कि ये पर्सन बिल्कुल भी प्रोटेक्टिव नहीं है, समझते नहीं है, प्यार नहीं करते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसे फील होती है, इनको पता है, ये सारी चीज़ें समझते हैं। और सबसे पहले ये जो पर्सन है ये आपको फील कराना चाहते हैं कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, तुम्हारी हूँ और किसी के भी आने जाने से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस तुम मेरे लाइफ में रहो, ये इनका कहना है। दूसरी बात, यहाँ पे आपके जो पर्सन है वो बहुत ही ज़्यादा प्रोटेक्टिव है। ये चाहते हैं कि हमारा रिलेशनशिप इतना पहले प्रोटेक्टेड हो जाए, इतना ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो जाए, इतना ब्यूटीफुल हो जाए और ये इतना स्ट्रांग हो जाए कि सबसे पहली बात हम लोग एक दूसरे पे शक ना करें, एक दूसरे पे डाउट ना करें, कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। तभी तो हम आगे कमिटमेंट की बात करेंगे, शादी की बात करेंगे, एक होने की बात करेंगे, ठीक है। तो ये भी चीज़ यहाँ पे आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा चलता है, बातें चलती हैं। कभी आ, हो सकता है कि एकदम एकदम आप लोग बातें नहीं करते, एकदम अलग हो जाते हो, तो इस तरह की चीज़ें भी यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। लेकिन अगर पर्पस की बात की जाए कि इस पर्सन का क्या पर्पस है, इस पर्सन का क्या इंटेंशन है, ठीक है, तो इंटेंशन मुझे यहाँ पे क्लियरली ये दिखाई दे रहा है ये पर्सन जो है डेफिनेटली इस रिश्ते को आगे लेकर जाना चाहते हैं। यूनिवर्स ने क्या प्लान किया है वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इंसान जो है ना वो कभी भी मुकर भी सकता है, और जब इंसान मुकर गया तो फिर रिलेशन का क्या रहेगा, वो अगर तोड़ के चला जाएगा तो। इसलिए ये जानना ज़रूरी है कि इनका क्या इंटेंशन है, इनका क्या सोच है आपको लेकर। तो ये जो पर्सन है आपको हमेशा चाहते हैं कि आप इनके पास रहो, ठीक है। ये आपको कभी भी कमी महसूस नहीं कराना चाहते, ना खुद कमी महसूस करना चाहते हैं आपकी, ठीक है। देखिए कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी है, और देखिए दुनिया में बहुत सारे लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप होता है, फिर भी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाता है। क्यों? क्योंकि ट्रस्ट होता है। वही चीज़ें ये पर्सन आपको बोलते भी होंगे कि लोग जो है दूर दूर रहते हैं फिर भी बहुत बॉन्डिंग ब्यूटीफुल रहती है, और वो लोग एक टाइम शादी भी करते हैं, एक टाइम एक भी हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यूनिवर्स आपको ये भी बताना चाह रहे हैं और आपके पर्सन खुद आपको ये बताना चाह रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि तुम पूरी तरह एकदम कमिटमेंट के लिए रेडी रहो और सबसे पहले बॉन्डिंग को पहले स्ट्रांग बनाओ, मुझ पर ट्रस्ट करना शुरू करो, ये चीज़ें हैं। तो जो कमी आपके अंदर नोटिस कर रहे हैं, ये यही कमी है कि आप शायद उन पर ट्रस्ट नहीं करते हो, और हो सकता है आप छोटे-छोटे बातों पे उनको ये बोलते हो कि मैं बहुत अकेला फील करती हूँ, मैं बहुत अकेला फील करता हूँ, ऐसा ये सारी चीज़ें आप अपने पर्सन से कहते होगे तो उनको तकलीफ़ होता है। ये सोचते हैं कि मैं तो तुम्हारे साथ ही हूँ, मैं तो तुम्हारे पास ही अवेलेबल हूँ, फिर तुम्हें इतनी तकलीफ़ क्यों महसूस होती है, ऐसा इनका कहना है, ठीक है। तो ये शायद अभी के टाइम में अगर आप जानना चाहोगे कि इनकी क्या प्लानिंग चल रही है, तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि ये कुछ बहुत बड़ी प्लानिंग हो सकता है कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा कुछ प्लान करना चाहते हैं जिसके वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप प्रोटेक्टिव बन जाए, प्रोटेक्ट हो जाए, ठीक है। इसमें किसी की आँच ना आए और ना ही इस पर किसी की बुरी नज़र लगे, ठीक है। हो सकता है कि इस रिलेशनशिप पे ब्लैक एनर्जी, ब्लैक नज़र भी लगी है, वो कैसे हो सकता है मैं आपको बता देती हूँ। हो सकता है कि आप दिन रात जो है अपने पर्सन के बारे में डिस्कस करते हो, इधर उधर किसी को बताते होगे, अपने दोस्तों को बताते होगे। हो सकता है कि आपके पर्सन जो है लुक्स वाइज बहुत अच्छे हैं, और हो सकता है कि आप अपने दोस्तों को, अपने सहेलियों को बताते हो या फ्रेंड्स को बताते हो, तो हो सकता है कि उनकी नज़र उन पे ऊपर पड़ जाती होगी कि मुझे इतने अच्छे पर्सन क्यों नहीं मिले, ठीक है। तो ये चीज़ें अगर उनके दिमाग में चलती है तो वो चाहते हैं कि मुझे ये पर्सन मिल जाए, आपके दोस्त भी चाहते होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ जब चलता है ना तो फिर थोड़ी बहुत अनबन होने लगती है, लड़ाई झगड़े मतलब दूसरों की ब्लैक एनर्जी बढ़ जाती है, ठीक है। ये नहीं कहा जा रहा कि ब्लैक मैजिक है, पर हाँ ब्लैक एनर्जी मतलब दूसरों का गलत निगाह, ठीक है, दूसरों का गलत नज़र, गलत उन्होंने कुछ बोल दिया कि इन दोनों को तो साथ होना ही नहीं चाहिए था, तो ऐसे कुछ लोग अगर बोलते हैं ना तो इससे आपको बच के रहने की ज़रूरत है। सबसे पहले बात ये कहा जा रहा है कि अगर आपका रिलेशनशिप अच्छा चल रहा है, ठीक है, और नहीं भी अच्छा चल रहा है तब भी ज़्यादा डिस्कस किसी से करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप दोनों अगर रिलेशनशिप में हो ना तो रिलेशनशिप की रिस्पॉन्सिबिलिटी आप दोनों के ही ऊपर होती है, किसी और के ऊपर नहीं होती। तो किसी तीसरे से डिस्कस करके कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन हाँ, अपने मन को हल्का करने के लिए डिस्कस कर सकते हो, लेकिन सिर्फ उसी के साथ डिस्कशन कीजिए जो कि आपको एक सही रेमेडी दे, एक सही सॉल्यूशन आपके सामने लेकर आए, आपको एक सही राह दिखाए। ऐसा नहीं कि वो आपको और भी उस चीज़ के लिए भड़का दे या फिर आपको परेशान कर दे, ठीक है। तो ये आपको सोचना समझना होगा और तभी अपने रिलेशनशिप के बारे में सभी को बताने की ज़रूरत है। एक चीज़ मैं और भी देख पा रही हूँ कि आपके जो पर्सन है वो आपको बहुत ज़्यादा वैल्यू देते हैं, दैट्स वाई वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा डिस्कस भी करते हैं। और वो जो डिस्कशन करते हैं ना तो बाहरी लोगों से बहुत ज़्यादा डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो बाहरी लोग जो होते हैं मतलब उनके दोस्त होते हैं, वो बोलते हैं चलो फ़ोटो दिखाओ कौन है, तो जब वो देखते हैं तो वो लोग भी फ्लैट हो जाते हैं आपकी तरफ। तो ये चीज़ें चल रही हैं जिसकी वजह से ब्लैक एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। ठीक हो जाएगा, मैं प्रे करूँगी सब कुछ अच्छा हो जाए। पहले देखते हैं कि आपके पर्सन आपको लेकर कैसा महसूस करते हैं, कैसा फील करते हैं। तो देखिए ये पर्सन जो है ना, इनके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे होप है, बहुत सारी उम्मीदें हैं। तो यहाँ पे 60 और 80% कह सकते हैं कि इनकी होप है, उम्मीद है कि हमारा रिश्ता सक्सेसफुल होगा। लेकिन कभी-कभी आपके व्यवहार को देखकर या फिर, अ, सराउंडिंग के इन्वायरमेंट को देखकर या फिर फैमिली इशू को देखकर या फिर जो भी चीज़ें इनके लाइफ में चल रही है उसको देखकर ये बहुत घबरा जाते हैं, निगेटिव हो जाते हैं और इनकी एनर्जी कम हो जाती है इस रिलेशनशिप में, या एफर्ट लगाना कम कर देते होंगे। कभी-कभी आप देखते होंगे कि बातें कम कर रहे हैं, मैसेजेस रिप्लाई जो है वो सब नहीं कर रहे, क्यों नहीं कर रहे, इसका पीछे का रीज़न यही है कि ये उस टाइम बहुत ज़्यादा सोचने लगते होंगे आपके ये जो पर्सन है, ठीक है। और जब ये बहुत ज़्यादा सोचते हैं ना तो इनएक्टिव हो जाते हैं, मैसेज कॉल का रिप्लाई नहीं करते होंगे। तो इसके पीछे ये नहीं रीज़न है कि वो कहीं और लगे, रीज़न ये है कि वो सोच रहे हैं। हो सकता है कि आप उस पर्सन के लिए देख रहे हो जो कि ऑलरेडी मैरिड है, हो सकता है आप ऑलरेडी मैरिड हो, हो सकता है वो ऑलरेडी किसी के साथ रिलेशनशिप में है, किसी और को कमिटमेंट दे दिया है, किसी और से प्यार करते हैं, किसी और के साथ रिलेशन में है। तो वो सोचने लगते हैं कि मैं किसी के साथ धोखा तो नहीं कर रहा, कहीं आपके साथ तो धोखा नहीं कर रहा, कहीं इसके साथ तो धोखा नहीं कर रहा। तो ऐसे जब इनके मन में सिचुएशन क्रिएट होते हैं ना तो ये बहुत तकलीफ में आ जाते हैं, इनकी पीस भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है, ठीक है। सोचते बहुत हैं आपको लेकर, इसमें कोई शक नहीं है। और ये पर्सन आपको देखते कैसे हैं, फिजिकली बहुत ब्यूटीफुल मानते हैं आपको, फिजिकली कैसे व्यू करते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि ये एक क्वीन है, ये एक किंग है, उससे कम नहीं है, बिल्कुल ऐसे ही देखते हैं। और जैसे आपका हाव भाव है, जैसे अपने, अ, कुछ अप्रिशिएट कर रहे हो, जैसे आप बोल रहे हो, जैसे आप हंस रहे हो, तो वो सारी चीज़ें ना इनको माइंड ब्लोइंग लगती है। दुनिया की सबसे ब्यूटीफुल चीज़ें जो लगती है वो आपका बात करने का तरीका और आपके हंसने का तरीका, आपकी आईज़, ये सारी चीज़ें इनको बहुत अच्छी लगती है। ओके, दूसरी बात, इनको आपका हेयर भी बहुत पसंद है। जैसे कि आप ट्रेडिशनल अटायर में होते हो, अपने कल्चर के अटायर में होते हो, तो वो बहुत अच्छा लगता है। आप ब्लू कलर के, रेड कलर के या ग्रीन कलर के कुछ ड्रेसेस पहनते हो तो भी बहुत अच्छा लगता है। वो चाहते भी है कि आप कभी रेड कलर के बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल एकदम ऐसे रेड कलर के ड्रेसेस पहनो जो कि एकदम सारे लोग फ्लैट हो जाएं, ठीक है। वैसा ये पर्सन चाहते हैं आपको, ठीक है, देखना। इनको ऐसा लगता है कि कोरल ग्रीन कलर के ड्रेसेस में आप बहुत अच्छे लगोगे, ब्लू कलर के ड्रेसेस में आप बहुत अच्छे लगोगे। इच्छा इनकी बहुत है, इनके ड्रीम्स बहुत है, लेकिन हो सकता है वो कभी आपको खुल के भी नहीं बताते हैं, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि अगर मैं आज अपने सारे ड्रीम्स या आज मैं अपने सारे ड्रीम्स बोल दूंगी या बोल दूंगा और कल नहीं हो पाया तो आप भी दुखी होगे और मेरा भी दिल टूटेगा, ऐसा इनका सोच है, ठीक है। लेकिन अगर आप जानना चाहते हो इंटेंशन, डरते बहुत हैं ये पर्सन, डर बहुत है, लेकिन इच्छा भी बहुत है। जैसे ये चाहते हैं, देखिए अगर इंटेंशन जानना चाहोगे तो यहाँ पे सक्सेस, हैप्पीनेस और एंजॉयमेंट, ये पर्सन आपके साथ बहुत ज़्यादा अपने लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं, आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं, घूमना फिरना चाहते हैं। मतलब ऐसा ये चाहते हैं ना कि मैं वैसे प्लेसेस पे जाऊँ इसके साथ जहाँ पे कोई ना हो, सिर्फ हम दोनों हो और हम दोनों टाइम स्पेंड करें, मेरा प्यार और आप, ठीक है, हम साथ हो, ये इनका कहना है, ये सोचते हैं आपके पर्सन। ऑलराइट, और देखते हैं क्या है। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे। एक ऐसा बात हो सकता है कि ये पर्सन हो सकता है इनके खुद के बच्चे हों, ठीक है, आपके खुद के बच्चे हो सकते हैं, मतलब शादीशुदा हो सकते हो, डिवोर्सी वगैरह हो सकते हो। मन में ये कन्फ्यूजन होगा कि क्या ये मेरे पर्सन मुझे एक्सेप्ट करेंगे जैसे मैं हूँ या नहीं। तो ये कन्फ्यूजन मैं आपकी दूर करना चाहती हूँ क्योंकि आप जैसे हो ये पर्सन वैसे ही आपको एक्सेप्ट करने के लिए रेडी है। इसमें कोई शक नहीं है कि आपको एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे, ज़रूर करेंगे। लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं इनके मन में कन्फ्यूजन है कि हो सकता है कि कल होके इनके बच्चे अगेंस्ट हो जाएं इस रिलेशनशिप के, आपके बच्चे अगेंस्ट हो जाए, तो इस तरह के मन में बहुत ज़्यादा इनके कन्फ्यूजन चलते हैं, ठीक है। और मन में ये भी चलता है कि अभी मैं अपने करंट वाइफ को, करंट हस्बैंड को कैसे छोड़ सकती हूँ, कैसे छोड़ सकता हूँ, ठीक है। हो सकता है कि आप उनके साथ खुश नहीं हो तब भी आप बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में रहते हो। तो फैमिली इशू बहुत ज़्यादा हो सकते हैं इस रिलेशन में, यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपके जो पर्सन है अगर आपके साथ होते हैं ना तो उनको ऐसा लगता है ना कि मेरी एनर्जी एकदम क्लीन होते चली जा रही है, एनर्जी में बहुत ज़्यादा ये अबंडेंस फील करते हैं, पैशन इग्नाइट्स यहाँ पे दिखाई दे रहा है, आपके लिए बिल्कुल पागल हो जाते हैं या आपसे शादी करना चाहते हैं, अपने साथ अपने लाइफ को जीना चाहते हैं, बहुत सारे एडवेंचरस काम करना चाहते हैं। एडवेंचरस काम में इनके बहुत सारे ड्रीम्स होंगे अपने लव लाइफ को लेकर, अपने पार्टनर के साथ, ठीक है। जो भी ये चीज़ें करना चाहते हैं, करना चाहते तो हैं, बहुत कुछ है। और ये भी है एक बहुत ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन आया, ये तो क्लियर हो चुका।
यहाँ पे ना इनको कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि आप इनके रिफ्लेक्शन हो, जैसी बातें, जैसा चलने का तरीका, या फिर आपको जैसे खाने पसंद है, जैसे कलर पसंद है, वो सारी चीज़ें इनको भी बहुत अच्छी लगती होंगी, इनको भी वैसी चीज़ें पसंद आती होंगी। बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ आप दोनों के नेचर में हो सकती है, ऐसा यहाँ पे है। हो सकता है कि आप भी शाई हो, आपके पर्सन भी बहुत ज़्यादा शाई हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन फिर भी ये जो है आपके साथ होना चाहते हैं, ठीक है, सब कुछ छोड़ छाड़ कर आपके साथ होना चाहते हैं, ये कोई एक्शन लेना चाहते हैं आपके लिए, क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि आप ही यूनिक हो और आपको ही फर्स्ट, मतलब बहुत पहले मिल जाना चाहिए था, जब मेरी शादी हो रही थी, ठीक है, तब मुझे मिल जाना चाहिए था, ऐसा इनका सोच चलते रहता है, ठीक है। और यहाँ पे और क्या इन्फॉर्मेशन है देख लेते हैं, आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोचते हैं। सबसे पहली बात, इनको ऐसा लगता है कि आप इनके लाइफ में इसीलिए आए हो ताकि इनकी हार्ट अवेकनिंग हो सके, इनको ट्रू लव पता चल सके आखिर ट्रू लव क्या होता है, ट्रू लव में रह के उसकी फीलिंग क्या होती है, कमिटमेंट क्या होता है, ट्रू लव का प्यार क्या होता है, वो सब जानना चाहते हैं थे आपके पर्सन बहुत पहले से, और आपके आने की वजह से इनको ये सारी चीज़ें महसूस हुई है, फील हुई है। आप देख सकते हैं इस कार्ड को, जब ये पर्सन आपके साथ होते हैं तो बिल्कुल ऐसा फील करते हैं, मतलब ऐसा हो सकता है कि जब भी ये कॉल पे भी आपसे बातें करते होंगे ना, अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी हो, ठीक है, सिंगल हो मिंगल हो, सभी के लिए इन्फॉर्मेशन है, ये आपके आवाज़ को, ये आपके वॉइस को, ठीक है, वो फील कर पाते हैं कि आप एक वर्ड भी बोल रहे हो ना तो फील होता है। जैसे आप I love you for example ten times बोल रहे हो, ट्वेंटी टाइम्स बोल रहे हो, तो ऐसा नहीं है बस सुन लेते हैं, बल्कि इसको फील करते हैं, ठीक है। तो ये पर्सन को ऐसा लगता है कि आप इनके लाइफ में आए हो, इनसे पूरे दिल से दिल से कनेक्शन दिखाई देता है, आपका हार्ट टू हार्ट कनेक्शन है। और हो सकता है कि इन्होंने कभी भी किसी के साथ इतना डीप कनेक्शन नहीं फील किया है जितना ये पर्सन आपके साथ फील करते हैं, ठीक है। आपके आने की वजह से इनकी लाइफ मीनिंगफुल भी हुई है, इसमें कोई शक नहीं है। और यहाँ पे इनको ऐसा लगता है, मतलब ऐ-, ऐसा लगता है ना कि मुझे जीना है, मुझे और भी जीना है, ऐसा ये पर्सन कहना चाहते हैं जब ये पर्सन आपके साथ होते हैं, मतलब कि इनकी लाइफ मीनिंगफुल होती है। इन शॉर्ट कहा जा सकता है सिंपल वर्ड में कि हाँ, ये कह सकते हैं कि तुम्हारे आने की वजह से मेरा लाइफ जो है वो मीनिंगफुल हो गया है। पहले क्या था वो तो पॉइंटलेस था, मीनिंगलेस था, लेकिन अब मीनिंगफुल है। ऐसा हो सकता है कि आप मैरिड पर्सन के लिए देख रहे हो तो ये चांसेस हैं कि उनके बेबीज़ भी होंगे, उनके पर्सन भी होंगे, मतलब जो पार्टनर है जिससे शादी हुई वो भी होंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उनको वो फील नहीं हुआ होगा जो फीलिंग आपके साथ डेवलप हो चुका है, और उस फीलिंग को डेवलप करा के वो हाई लेवल पे लेकर जाना चाहते हैं, उस फीलिंग को ख़त्म नहीं होने देना चाहते हैं आपके जो पर्सन हैं। मन में इनकी बहुत सारी बातें हैं लेकिन वो नहीं बोल पा रहे हैं क्योंकि उनके खुद के बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ठीक है। और इस तरीके से रिश्ते तोड़ देना और आगे बढ़ जाना, इससे बहुत ज़्यादा डरते हैं आपके पर्सन, स्पेशली तो उनके लिए है जो कि मैरिड लोग हैं, मैरिड पर्सन देख रहे हैं या आपके पर्सन मैरिड है तो वैसे ये चीज़ है। और आपके जो पर्सन है इनको ऐसा लगता है कि आप एक बहुत दयालु, एक बहुत काइंड पर्सन हो और आप एक सन की तरह हो, मतलब जिसके लाइफ में जाते हो उसके लाइफ को मीनिंगफुल बनाते हो, उसको नई नई चीज़ें सिखाते हो, ठीक है, हो सकता है कि आपके आने की वजह से इन्होंने अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा सक्सेस भी हासिल किया है, ये भी चांसेस है, प्रमोशन वगैरह हुआ है, या फिर नए रिसोर्सेज खुले होंगे हैप्पीनेस के, ठीक है, खुशियों के, पैसे के, धन दौलत के, ये चीज़ें हैं। आपके जो पर्सन है वो एक ट्रेडर्स, बिजनेसमैन, बिजनेस वुमेन भी हो सकती हैं, ठीक है, या फिर उनके सपने, उनके सपने हो सकते हैं। और देखिए ये भी चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि कहीं ना कहीं उनका ये भी सपना है कि वो आपके साथ मिलकर एक बड़ा काम करे, जैसे एक बड़ा अपना बिजनेस शुरू भी करना चाहते हैं ना, या फिर अपने सपने को पूरा भी करना चाहते हैं ना, तो वो आपके साथ पूरा करना चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और देखते हैं कि क्या है इनका इंटेंशन, क्या है इनका सपना। देखिए दो कार्ड खुद ही आया है यहाँ पे, this one and this one. All right, तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन ये है कि कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा परेशान किया जाता है, आपको बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किया जाता है, और ये चीज़ें इनको पता चल चुकी है। आपके जो पर्सन है जिसके लिए आप देख रहे हो, हो सकता है कि आपने खुद ही उस पर्सन को बताया है कि जो मेरे पर्सन है जिसके साथ मैं रिलेशन में हूँ या फिर जिससे मेरी शादी हुई है, वो मुझे बहुत परेशान करते हैं, या फिर मैं उसके साथ खुश नहीं हूँ, या फिर उन्होंने मेरी ज़िंदगी की जो है ना डोर जो है वो उन्होंने ले रखी है, मुझे जीने नहीं देते, मुझे परेशान करते हैं, मुझे प्रताड़ित करते हैं। और ये सारी चीज़ें हो सकता है आपने अपने इस पर्सन को, अपने पार्टनर को, अपने क्रश को बताई है जिसके लिए आप रीडिंग देख रहे हो, तो शायद ये जब ये सुनते हैं ना तो उनको बहुत गुस्सा आता है, इनको बहुत तकलीफ़ होती है कि आपको कोई तकलीफ़ दे रहा है, आपके पावर, अथॉरिटी, सारी चीज़ें जो है ना आपकी ज़िंदगी को, डोर को जो है ना अपने हाथ में ले लिया है। ये बहुत तकलीफ़ देती है। ये चाहते हैं ना आपको फ्रीडम देना, आपको खुशियाँ देना, और इनके मन में बहुत गुस्सा भी है, ठीक है। गुस्सा उनके लिए है जो आपको परेशान करता है, जो आपको दुख देता है। ये चाहते हैं कि आपके सारे दुख दर्द को ख़त्म कर दें और आपके लाइफ में ना आप खुशियाँ भर दें, ये चीज़ें चाहते हैं। तो जब ये सोचते हैं तो तकलीफ़ तो होती है, गुस्सा भी आता है, और गुस्से के बाद ये पर्सन और भी कुछ बहुत ब्यूटीफुल फील करते हैं, वो है कंफर्ट, वो है लव। ये पर्सन चाहते हैं ना कि आपको बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील कराएं, एंड यस डेफिनेटली इस पर्सन के साथ आप बहुत कंफर्टेबल फील करते हो। इस पर्सन से जब आप बातें करते होगे तो हो सकता है चंद लम्हों के लिए ही, कुछ, कुछ देर के लिए ही, लेकिन आप अपने द-, दुख दर्द को भूल जाते होगे, आप अपने कार्मिक पर्सन को भूल जाते होगे, आप अपने सारे लाइफ के प्रॉब्लम को भूल जाते होगे जब आप इस पर्सन से बातें करते होगे या फिर साथ होते होगे। तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है कि आपके जो पर्सन है वो आपको पूरी तरह से डीप कनेक्शन चाहते हैं आपके साथ, ठीक है, फिजिकली, इमोशनली, मेंटली, स्पिरिचुअली, हर तरीके से। दूसरी बात यहाँ पे ये भी चीज़ है कि आपको बहुत ज़्यादा खुश रखना चाहते हैं, आपके चेहरे पे बिल्कुल रोता हुआ नहीं देखना चाहते, बिल्कुल भी आंसू देखना नहीं चाहते, आपकी जो आंखों का काजल है वो फैलते हुए देखना नहीं चाहते हैं। एंड वो कुछ कर सकते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है करेंगे जब इनके खुद के जो डर ख़त्म होंगे ना, डेफिनेटली कोई स्टेप लेंगे। नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है वो मैं आपको बताऊंगी। देखिए जब ये पर्सन इतना ज़्यादा आपके लिए फील कर रहे हैं तो क्यों नहीं कोई स्टेप लेंगे, ऑफकोर्स लेंगे, ठीक है। अब मैं आपको और कुछ इन्फॉर्मेशन बताती हूँ एक कार्ड के थ्रू। यहाँ पे एक कार्ड और क्या है, क्या सोचते हैं आपके पर्सन आपके बारे में।
ओ माय गॉड, ये तो बहुत ब्यूटीफुल पर्सन है। इनको ऐसा लगता है कि आप एक बहुत फोकस्ड पर्सन हो। अगर आप किसी एक चीज़ में कमिटमेंट देते हो तो उस पर खड़े उतरते हो। हो सकता है कि जब भी आपके ये जो पर्सन आपको प्रपोज किए होंगे या फिर आप दोनों रिलेशनशिप में आ गए होंगे या फिर कुछ भी, तो आप इनके साथ बहुत सारे प्लानिंग किए होंगे। आपने बताया होगा कि मैं तुम्हारे साथ ऐसे जाना चाहती हूँ, घूमना फिरना चाहता हूँ, चाहती हूँ, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी बिताना चाहती हूँ। ऐसा आपने अगर कहा है तो इनको बहुत ये सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं कि आप एकदम लॉयल पर्सन हो, आप एकदम ऑनेस्ट पर्सन हो। ये चीज़ें इनको बहुत अच्छी लगती है। आप एकदम फैमिली ओरिएंटेड पर्सन हो, ठीक है, ये चीज़ें इनको बहुत ज़्यादा भा जाती हैं। आप बहुत ब्यूटीफुल हो, आप बहुत अट्रैक्टिव हो, ये सारी चीज़ें आपके अंदर नोटिस करते हैं। फिजिकली तो ये आपको डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल मानते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। देखिए यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि आप इनको एक ब्यूटीफुल फेरी जैसी लगती होंगी, बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे दिखते होंगे, ठीक है। आपके लिप्स इनको बहुत अच्छे लगते होंगे, आपके देखने का तरीका, नज़र झुकाने का तरीका, ये सारी चीज़ें बहुत पसंद आती होंगी। आपका जो इमोशंस है, आपका जो कनेक्शन है, इनकी बहुत ज़्यादा ये पर्सन वैल्यू करते होंगे, कदर करते होंगे। ये सारे इन्फॉर्मेशन तो है, ठीक है। देखते हैं कि यूनिवर्स ने आपके लिए क्या प्लान किया है, क्या हो सकता है इस रिलेशन का, क्या है, ठीक है, क्या आप दोनों एक हो पाएंगे भी या नहीं। So please God give me accurate message for my dear viewers. Please God give me accurate message for my dear viewers. कुछ रेमेडीज, कुछ गाइडेंस होगा, वो भी मैं आपको बताऊंगी। गो विद द फ्लो। सबसे पहले तो ये कहा जा रहा है कि देखिए, जो भी लोग अगर अपने पर्सन को लेकर बहुत ओवर पोसेसिव हो चुके हैं या बहुत ओवर थिंकिंग अगर, अगर आप कर रहे हो, तो यूनिवर्स आपको ये बोलना चाहते हैं, सबसे पहले गो विद द फ्लो। जो हो रहा है उसके साथ चलते चले जाइए, आगे बढ़ते चले जाइए। जैसे एक रिवर में क्या होता है कि जो फिश होती है वो ना वो तैरते हुए चली जाती है, कभी आज यहाँ है एक स्टेट में है तो कभी दूसरे स्टेट में है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा है कि इस तरीके से आपको फ्लो करते जाना है, जैसे कि एक मछली जो है फ्लो करती है एक रिवर में, ठीक है, वो कहाँ जाती है उसको खुद नहीं पता, लेकिन क्या करती है वो अपने लाइफ को एंजॉय करती है, वो अपने लाइफ को जीना नहीं छोड़ती है। तो यूनिवर्स आपको यही बोलना चाहते हैं, अगर ये पर्सन आपको मिले हैं, ये आपके सोलमेट है, एकदम सोलमेट है, इसमें कोई कमी नहीं है, ठीक है, एक सोलमेट कनेक्शन है और बिल्कुल हायर लेवल वाले सोलमेट हो, इसमें भी कोई कमी नहीं है, लेकिन थोड़ा वर्कआउट करना पड़ेगा। तो बस ये कहा जा रहा है कि अगर ये पर्सन आपकी लाइफ में है तो इनसे बातें कीजिए, ठीक है, और बातें करते चले जाइए, आगे बढ़ते चले जाइए, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में कुछ तो होने वाला है, वो मैं आपको बताती हूँ। इतना तो क्लियर है कि अपने लाइफ को जीना मत छोड़िए, ठीक है, बहुत ओवर थिंकिंग मत कीजिए। और क्या है देख लेते हैं। Please God give me accurate message, क्या है इन लोगों का future. Please God give me accurate message for my dear viewers. This one, this one, okay.
सबसे पहले आपको ये कहा जा रहा है कि कुछ तो है ऐसा, ठीक है, जैसे किसी इंसान को बांध दिया जाता है या पकड़ लिया जाता है, किडनैप कर लिया जाता है, तो जंजीरों में बांध दिया जाता है, ठीक है, और वो उस चीज़ से नहीं निकल पाता है और तब तक वो फ्री भी नहीं हो पाएगा जब तक उस जंजीर को तोड़ेगा नहीं। तो इसी तरह का मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपके खुद कुछ फैमिली इशू हो सकते हैं, आपके बच्चे हो सकते हैं, आपकी फैमिली हो सकते हैं, आप मैरिड पर्सन हो ऑलरेडी, या फिर मिंगल हो, या फिर कुछ ना कुछ ऐसा पॉइंट है जिस वजह से आप एकदम जकड़े हुए से हो, ठीक है, जैसे जंजीरों में बंधे हुए हो और आपको उस चीज़ को खुद ही तोड़कर निकलना होगा, तभी आप दोनों एक हो पाएंगे। ये चीज़ है। और यहाँ पे उनके तरफ से भी यही चीज़ दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि उनके भी कोई है ऐसे पार्टनर या फिर शादीशुदा हो सकते हैं। देखिए डेफिनेटली फ्यूचर तो है, लेकिन हार्ड वर्क करना पड़ सकता है, ठीक है। डरते हैं ये पर्सन, लेकिन देखिए कितना ब्यूटीफुल कार्ड आ चुका है, अबंडेंस का कार्ड आ चुका है, फ्यूचर है। अगर आप जानना चाहते हो कि आप दोनों एक हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, कार्ड बहुत ब्यूटीफुल आया है। जब इतना प्यार है, जब इतना ट्रू लव है, कनेक्शन अच्छा है, तो डेफिनेटली ये क्या करेंगे, ज़रूर स्टेप लेंगे, ठीक है। और क्या इन्फॉर्मेशन है, please God give me accurate message. देखिए द फ्यूचर का कार्ड आ चुका है एंड फ्यूचर का कार्ड ये बता रहा है कि आगे आने वाले टाइम में फ्यूचर में बहुत ज़्यादा अबंडेंस है, खुशियाँ हैं, हैप्पीनेस है, सक्सेस है, एंजॉयमेंट है और क्या है, ट्रुथ है, सच्चाई होगी आप दोनों के बीच में। और मुझे ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल फ्री स्पिरिट, मतलब सारे जंजीरों से, सारे दुख दर्द से, सारे टेंशन से आप मुक्त होते हुए दिखाई दे रहे हो, आपके पर्सन मुक्त हो रहे हैं। दोनों हो सकता है कहीं ट्रैवलिंग पे जाओगे, घूमने फिरने जाओगे, ठीक है। आप दोनों के बीच में काफ़ी अच्छी सच्चाई होगी, फेथ होगी, उम्मीद होगी, ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और क्या है देख लेते हैं। Please God give me accurate message. Turn away. आपके जो पर्सन है वो हमेशा आपके साथ होंगे और वो कभी भी आपको छोड़ के नहीं जाएंगे, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। और कुछ लोगों का अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है और आपके मन में अगर ये होप है कि वो आपसे बातें करेंगे या नहीं करेंगे, वापस आएंगे या नहीं आएंगे, डेफिनेटली आएंगे, घबराने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी अप्स एंड डाउन्स होता है, लेकिन धीरे-धीरे सब कुछ अच्छा होता है। मुझे ऐसा लग रहा है जो रिलेशनशिप में दूर है, सेपरेट हो गए हैं, वो आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं अभी के टाइम में, वो आपसे बातें करना चाहते हैं, फिर से नई शुरुआत करना चाहते हैं, ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और क्या इन्फॉर्मेशन है देख लेते हैं। देखिए मेमोरीज का भी कार्ड आ चुका है, मतलब कि आपके जो पर्सन है, ऐसा हो सकता है कि कोई पिक्चर्स वगैरह आपने सेंड की है, अपनी ब्यूटीफुल पिक्चर्स, या फिर आप दोनों के साथ में पिक्चर है, तो वो सारे पिक्चर्स वो हमेशा देखते हैं। कुछ लोग हो सकता है कि क्रश के लिए देख रहे हो, तो हो सकता है अभी आप फ्रेंडशिप में हो, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी आप दोनों एक दूसरे की फीलिंग्स को बताने वाले हो और एक दोनों, दोनों ही जो है ना साथ होते हुए दिखाई दे रहे हो। एंड यहाँ पे रिलैक्सेशन का कार्ड है। रिलैक्सेशन कार्ड आपको यही बता रहा है कि आप दोनों का फ्यूचर ब्राइट है और आप दोनों के बीच में ओपन कम्युनिकेशन होगा, एक दूसरे को अपनी फीलिंग बताओगे। एंड सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे ये दिखाई दे रही है कि जिनका एकदम नो कॉन्टैक्ट है या लो कॉन्टैक्ट है, एकदम बातें नहीं हो रही अच्छी से, तो आप लोगों का यहाँ पे कम्युनिकेशन होने वाला है। एक दूसरे को क्लियरिटी दे रहे हो, एक दूसरे को बता रहे हो कि हाँ हमें अब क्या करना है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो फ्यूचर अच्छा है। उसके साथ साथ देखते हैं कि अनकही बातें क्या हैं, ये जो कहना चाहते हैं आपके person. Please God give me accurate message for my dear viewers, क्या है इनके लिए information. I forgive you. So I forgive you यहाँ पे इसलिए आया कि हो सकता है या तो आपसे कोई गलती हुई है या तो उनसे कोई गलती हुई है, तो दोनों एक दूसरे को माफ़ करने वाले हो। अगर आपसे कोई गलती हुई है, आपने कोई बहुत ज़्यादा अब्यूसिव वर्ड यूज़ किया है, वो आपको माफ़ करेंगे। एंड देन यहाँ पे ये कहना चाहते हैं I get nervous to call you, I don't want to me ignore. यहाँ पे ये पर्सन कहना चाहते हैं कि हाँ मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ तुम्हें कॉल करने में, ठीक है, मुझे डर लगता है, नर्वस हो जाता हूँ, लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि तुम मुझे इग्नोर करो, ठीक है। उसके बाद और क्या इन्फॉर्मेशन है, please God give me accurate message. Okay, I <laughs> यहाँ पे ड्रीमिंग का कार्ड है एंड यहाँ पे भी ड्रीमिंग का कार्ड है। तो इतना आप जान लीजिए, जो भी नो कॉन्टैक्ट में है या फिर कम भी बातें हो रही हैं, तो आपके जो पर्सन है वो आपको हमेशा याद करते हैं, वो आपको हमेशा फील करते हैं, हमेशा आपसे बातें करना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। इस तरह के लव लेटर हैं। और देखते हैं क्या लव लेटर है। फ्यूचर ब्राइट है, फ्यूचर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत रिलैक्स रहोगे और बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड करोगे। And nothing else matter but you. देखिए, हो सकता है कि अभी इनके लाइफ में कुछ इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना आप इंपॉर्टेंट हो, एंड सेम एनर्जी है, आप भी इस पर्सन के लिए यही फील करते हो। मैं कार्ड्स लेकर आपको बता देती हूँ कि आप इस पर्सन को लेकर क्या फील करते हो। So please God give me accurate message for my dear viewers. Okay, सबसे पहले आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन तो है, मतलब ऐसा हो सकता है कि आपने इस पर्सन पे ब्लाइंडली ट्रस्ट भी किया है, हो सकता है कि इन्होंने आपको धोखा भी बहुत बार दिया है, मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो आप इक्वालिटी के तलाश में, आपको ऐसा लगता है कि इस रिश्ते में इक्वालिटी नहीं है, इक्वालिटी होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ है, मतलब आप चाहते हो कि मैं इस पर ब्लाइंडली ट्रस्ट करूँ और जब मैं कुछ ना भी देखूँ ना, ये मुझसे सब एक वीक के लिए, दस वीक के लिए या एक साल के लिए भी अगर दूर रहे ना, तो ये मेरे लिए लॉयल रहे, ये मेरे लिए ऑनेस्ट रहे, ऐसा हमारा रिलेशन होना चाहिए। आप ऐसा चीज़ें चाहते हो, ठीक है। आपको लगता है कि अभी ये सारी चीज़ें नहीं है, कमी है, लेकिन आप चाह रहे हो, ठीक है। उसके साथ साथ आप इस पर्सन के साथ नया घर बसाना चाहते हो, ज़िंदगी चाहते हो, आप चाहते हो कि मेरा रिलेशन किसी के साथ सक्सेसफुल हुआ हो या ना हुआ हो, लेकिन इसके साथ रहे, ठीक है। आप इससे शादी भी करना चाहते हो, आपके होप है एंड यहाँ पे हैप्पी फैमिली, मतलब आपका दिल टूटा हुआ है इस पर्सन की वजह से, आपका दिल टूटा है, बहुत तकलीफ हुई है, इन्होंने आपको बहुत दुख दिया है, ऐसा हो सकता है। लेकिन फिर भी आप इस पर्सन के साथ बैलेंस चाहते हो, आप इस पर्सन के साथ नई शुरुआत करना चाहते हो और आप इस पर्सन के साथ अपना एक बहुत हैप्पी फैमिली लाइफ देखना चाहते हो। आप बेबीज़ भी चाहते हो, आप ये भी चाहते हो, अगर आपके बेबीज़ हैं ऑलरेडी तो आप ये चाहते होगे कि मेरे बच्चों को एक्सेप्ट करें, ठीक है, और सभी को फैमिली मेम्बर जैसा माने। तो ये चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो बहुत ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेशन है। मुझे यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि ये पर्सन आपसे दूर भी हो सकते हैं, हो सकता है कि अभी किसी और कंट्री में है, आप किसी और कंट्री में हो, किसी और स्टेट में, किसी और स्टेट में हो, ये भी चांसेस हो सकते हैं। देखते हैं और लव लेटर क्या है। दो कार्ड है यहाँ पे। Okay, this one, ओके, दिस वन. देखिए कभी कभी ये पर्सन जो है ना मूव ऑन करने का भी सोचते हैं, ये भी यहाँ पे इंफॉर्मेशन है, लेकिन ये मूव ऑन नहीं कर पाते इसलिए क्योंकि इनको पता है कि आप इनसे बहुत प्यार करते हो और आपके दिल में इनके लिए बहुत ज़्यादा डिज़ायर है, तो ये चाहते हैं कि आपके सारे सपने पे वो खड़े होते रहे, वो आपके सारे सपने पूरा करें। इसलिए ये पर्सन जो है ना अपने फीलिंग को छिपा नहीं पाते और कभी भी आपसे अलग नहीं हो पाते हैं, ठीक है। ये सारे लव लेटर हैं आपके पर्सन की तरफ से और ऐसा फ्यूचर दिखाई दे रहा है, ठीक है। सो होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेम्बर बन जाइए, क्योंकि मैं बहुत एफर्ट लगा के आपके लिए ब्यूटीफुल डिटेल रीडिंग लेकर आती हूँ। तो आप छोटा सा काम कर सकते हो, सिर्फ सब्सक्राइब करके फैमिली मेम्बर बनना है। और Personal Reading के लिए आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। ओके, सो चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और अपने पूरे फैमिली का भी, अपने पार्टनर का भी। हेलो नंबर टू, होप कि आप अपने इस ब्यूटीफुल Forgiveness कार्ड को सेलेक्ट करके आए होंगे। सो चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेम्बर बन जाइए और Personal Reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। सो देखते हैं जो आपके मन में चल रहे पर्सन है, क्या आप दोनों एक हो पाएंगे या नहीं, और क्या प्रॉब्लम, क्या ऑब्स्टिकल्स, चैलेंजेस आ सकते हैं, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। यूनिवर्स ने क्या प्लान किया है, सब कुछ। सबसे पहले तो यही देखेंगे कि आपके जो पर्सन है वो आपको लेकर क्या सोचते हैं, ट्रू इंटेंशन क्या है, ठीक है, आपको कैसा मानते हैं, कैसा फील करते हैं आपके लिए, ठीक है। ऑलराइट, कार्ड्स लेते हैं यहाँ पे। So please God give me accurate message for my dear viewers. Alright, okay okay, intention भी बहुत प्योर दिखाई दे रहा है इस पर्सन का। एंड दिस वन, सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आपके जो पर्सन है वो खुद, खुद बहुत ज़्यादा अच्छे इंसान है। ऐसा हो सकता है, देखिए सभी के लिए तो नहीं हो सकता, लेकिन हाँ ये चीज़ हो सकता है कि आपके जो पर्सन है वो अच्छे हैं। ऐसा हो सकता है कि लव लाइफ में वो कभी उतने अच्छे नहीं रहे हो या फिर रूड रहे हो या फिर कुछ बिहेवियर ऐसा रहा हो, लेकिन अगर आप उनके पूरे ओवरऑल लाइफ को देखोगे ना तो शायद वो एक अच्छे इंसान होंगे। या फिर ऐसा हो सकता है कि सिचुएशन ने उनको रूड बना दिया हो, तो शायद मुझे ऐसा लग रहा है ना कि शायद आप खुद भी अपने उस पर्सन को उतने अच्छे से नहीं समझे हो जिसके लिए आप रीडिंग देख रहे हो, और शायद वो भी शायद उतना अच्छे से आपको नहीं समझे हैं, लेकिन जितना समझते हैं, जितना फील करते हैं, वो सब कुछ मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। और क्या फ्यूचर हो सकता है वो भी मैं कार्ड्स लेकर आपको बताऊंगी। देखिए सबसे पहले ये पर्सन को ऐसा लगता है जब भी आपके साथ होते होंगे तो सोलमेट जैसा इनको फील होता होगा। जैसे लोग पूछेंगे ना कि तुम्हारी क्या लगती है, तुम्हारा क्या लगता है, तुम्हें क्या फील होता है इस पर्सन के साथ जो तुम इतना टाइम स्पेंड करते हो, बातें करते हो, तो इनको ऐसा लगता होगा सबसे पहले कि ये मेरी सोलमेट है, ये मेरा सोलमेट है। अब ऐसा नहीं है कि इनको एकदम हाईएस्ट लेवल का फील होता होगा, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके साथ जब भी होते होंगे इनको बहुत अच्छा लगता होगा। जब भी अपने फ्यूचर के बारे में डिस्कस करते होंगे, जब भी अपने पास्ट के बारे में डिस्कस करते होंगे आपसे, तो इनको एक सुकून जैसा फील होता होगा। ये चीज़ मैं यहाँ पे नोटिस कर पा रही हूँ। उसके बाद देखिए वाइस वर्सा की भी एनर्जी हो सकती है, जो चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। हो सकता है कि आपको भी वैसा फील होता हो अपने पर्सन को लेकर, क्योंकि सोलमेट कनेक्शन है तो एनर्जी सिमिलर हो सकती है, ठीक है। और एक चीज़ है कि आप दोनों के बीच में झगड़ा बहुत होता होगा और इम्बैलेंस होगा आप दोनों का ये रिलेशन जिसके लिए आप देख रहे हो, ठीक है। कभी वो आपको रूड लगते होंगे, कभी आप इनको रूड लगते होंगे, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इम्बैलेंस है, स्टेबिलिटी सिक्योरिटी कुछ भी नहीं है, ठीक है। और उसके बावजूद भी कभी भी आप दोनों के बीच में झगड़ा होता है ना, तो फिर आप दोनों एक दूसरे से बात कर लेते हो। तो ये ऐसा क्यों होता है मैं बता रही हूँ, क्योंकि आप दोनों एक दूसरे को लेकर बहुत ज़्यादा पोसेसिव हो गए हो, एक दूसरे को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस भी हो चुके हो, ठीक है। और आपकी जो पर्सन है, कभी आप किसी और से बातें करते हो या फिर इनसे बातें नहीं करते हो, झगड़ा हो जाता है, तो इन सारे मामलों में ये बहुत ज़्यादा टेंस हो जाते हैं, बहुत परेशान हो जाते हैं, ठीक है। एक दिन ज़्यादा नहीं बातें होती, दस दिन बीस दिन बातें नहीं होती, ये खुद मैसेज कॉल करते ही होंगे या फिर आपका इंतज़ार करते हैं। ऐसी चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है। कुछ लोगों के ऐसा हो सकता है कि दो महीनों से बातें नहीं हुई हैं, ये भी चांसेस है यहाँ पे। तो बहुत सारे ऐसे करंट सिचुएशन तो दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये ओवरऑल एनर्जी आपके लिए ये फील करते हैं कि अगर आपकी प्रोफेशनल लाइफ की बात की जाए तो कुछ मामलों में आप अपने लाइफ में ब्रिलियंट हो, एकदम ब्रिलियंट हो, इसमें कोई शक नहीं है। आप कहीं ना कहीं सेल्फ रिलायंट पर्सन हो, ये भी इनको अच्छा लगता है, ठीक है। आप दूर का सोचते हो, दूर का प्लानिंग करते हो, ये सारी चीज़ें पसंद है। लेकिन बहुत ज़्यादा ओवर पोसेसिव हो जाना, बहुत ओवर थिंकिंग करना, ये नहीं पसंद है। आपका हंसना और आपका हंसाना, ये भी इनको बहुत अच्छा लगता होगा। हो सकता है कि जब भी आप दोनों से, आप दोनों की बातें होती रहती हैं तो आप उनको बहुत हंसाते होंगे और आप उनको बहुत सारी नई नई बातें बताते होंगे, नई नई चीज़ें सिखाते होंगे। ये सारी चीज़ें इनको बहुत अच्छी लगती हैं। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये आपको अपने लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन समझते हैं, one of the important person समझते हैं ये। और इनको ऐसा लगता है कि जो भी मैं इस पर्सन के साथ एक्सपीरियंस कर रहा हूँ या कर रही हूँ, आप अपने जेंडर के अकॉर्डिंग करिएगा, तो जब भी ये पर्सन आपसे बातें करते होंगे तो वो भी इनके लिए एक बहुत सिग्निफिकेंट, एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपीरियंस होता होगा इनके लाइफ का, ठीक है। इनको ऐसा लगता होगा कि जो भी मैं इससे बातें कर रहा हूँ, जो भी मैं इसके साथ शेयर कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो ये मुझे बहुत कुछ सिखा रहा है। ये पर्सन आपको एक टीचर की तरह मानते हैं, ऐसा यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। दूसरी बात मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि आप हो सकता है इनको बोले होंगे बहुत बार कि मेरे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेरा करियर है, मेरा करियर एडवांसमेंट है, रिलेशनशिप बाद में सेकंड प्रायोरिटी पे मैं रखती हूँ या रखता हूँ। या फिर हो सकता है इस पर्सन ने खुद भी बोला होगा कि मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट अभी मेरा करियर है। तो दोनों की ऐसी बातें दिखाई दे रही हैं कि आप दोनों के बीच में हो सकता है कि अगर आपका रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा है, आप दोनों के बीच में झगड़ा हो रहा है, तो ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप दोनों अभी बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं हो, या फिर आपने अपने सारे ड्रीम्स पूरे नहीं किए हैं, अपने ड्रीम जॉब में नहीं हो, अपने ड्रीम कॉलेज में नहीं हो, या फिर आपके ड्रीम्स पूरे नहीं हुए हैं, दैट्स वाई आप लोग जो है अभी उतना एक नहीं हो, अलग-अलग हो। यहाँ पे ये चीज़ हो सकता है। ये भी होता होगा आप दोनों के बीच में कि आप दोनों जब बातें करते होंगे, कभी झगड़ा होता होगा, तो उस वक्त जो है ना आप दोनों एक दूसरे को ये सुनाते होंगे कि तुम्हारे वजह से मेरी समय जो है वो बर्बाद होते चली जा रही है, बर्बाद होते चला जा रहा है, ठीक है, और तुम्हारे वजह से मैं अपने करियर पे ध्यान नहीं दे पा रही, तुम्हारे वजह से मैंने अपना इतना टाइम स्पेंड कर दिया और तुम तो मुझे वैल्यू नहीं देते हो, वैल्यू नहीं देती हो, तुम्हारे वजह से मेरा करियर बर्बाद हो चुका है। इस तरह की जो है एक दूसरे को टाउंटिंग वगैरह आप लोग करते होगे जब आप दोनों का झगड़ा होता होगा। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये रिलेशन इस तरह का है आप दोनों का कि अगर रिलेशनशिप अच्छा चलेगा तो आपका करियर भी अच्छा हो जाएगा। अगर आप रिलेशनशिप में झगड़ा करते रहोगे तो करियर भी उस पर भी बैड इम्पैक्ट पड़ेगा। जैसे कि अगर आपकी मन की शांति ही नहीं होगी तो मन की शांति नहीं होगी तो आप कैसे कॉन्सेंट्रेट करके अपने काम को करोगे, वर्क को करोगे। तो यहाँ पे यूनिवर्स आपको यही बताना चाह रहे हैं कि अगर आपको अपने करियर को अच्छा करना है तो थोड़ा सा रिलेशनशिप में शांति लाकर रखने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों को एक दूसरे को माफ़ करके एक नई शुरुआत करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये रिलेशन हो सकता है बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो चुका है और ये पर्सन जानते हैं कि आप इतने टॉक्सिक पर्सन नहीं हो, आप इतने बुरे पर्सन नहीं हो, लेकिन आप इतना बुरा व्यवहार इनके साथ क्यों करते हो, ठीक है, आप इनके साथ इतना टॉक्सिक बिहेव क्यों करते हो, ये चीज़ इनको अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। तो इनको भी मतलब रियलाइज़ होता होगा कि शायद मैंने भी इसके साथ बहुत बुरा किया है, मैंने भी झूठ बोला, ये वो। तो इन्होंने जो गलतियाँ की हैं जिसके वजह से आप गुस्सा हो, जिसके वजह से आप टॉक्सिक हो, वो गलतियाँ इन्होंने रियलाइज़ कर ली हैं, ठीक है। ये भी बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन है। दूसरी बात, ये पर्सन आपको पाने के लिए ऐसा हो सकता है कि मैनिफेस्ट करते हैं, और कुछ लोगों ने तो मैनिफेस्ट किया है, आपने भी किया है मैनिफेस्ट। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अगर आप चाहते हो कि इस पर्सन के साथ आपका रिलेशनशिप बन जाए, ये आपके हो जाए, आप इनके हो जाए, आप दोनों की शादी हो जाए, आप दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करो, तो यहाँ मैनिफेस्टेशन बहुत बड़ा काम आने वाला है। अगर आपने मैनिफेस्ट कर लिया, डेफिनेटली इस पर्सन को आप पाओगे और बहुत मैजिकल वे में ये आपके लाइफ में एंटर करेंगे, रिलेशनशिप बहुत सक्सेसफुल होगा। मैनिफेस्ट करोगे, मिल जाएंगे ये पर्सन, इसमें कोई शक नहीं है। और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जैसा आप इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप बनाना चाहोगे वैसा आपका इस पर्सन के साथ रिलेशन बनेगा, ठीक है। देखिए एक चीज़ है कि यहाँ पे हो सकता है कि अभी कमिटमेंट ना दे, एक महीने हो जाए, चार महीने हो जाए, छः महीने हो जाए, आठ महीने भी हो जाएंगे, हो सकता है कमिटमेंट ना दे, लेकिन हो सकता है कि इसी एक साल के अंदर ये पर्सन आपको कमिटमेंट देंगे अभी से लेके, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ कहा जा रहा है कि आप दोनों के बीच में एक नई शुरुआत हो सकती है। अगर इंटेंशन की बात की जाए तो ये चाहते क्या है, ये चाहते हैं ना कि आप दोनों के बीच में एक ऐसा कनेक्शन हो कि अगर आप अमेरिका रहो, आप जापान रहो, मतलब अलग-अलग कहीं भी रहो, ठीक है, लेकिन फिर भी आप दोनों के बीच में बॉन्डिंग उतना ही रहे और दिन प्रतिदिन बॉन्डिंग स्ट्रांग होता चला जाए। ऐसा इनका इंटेंशन हो सकता है, ऐसा आपका भी इंटेंशन हो सकता है, ठीक है, वाइस वर्सा की एनर्जी है। दूसरी बात यहाँ पे ये चीज़ हो सकता है कि अभी अगर करंट सिचुएशन देखा जाए इस पर्सन का या आपका, तो मे बी कुछ एम्बिशियस प्लान बना रहे हैं ये पर्सन इस रिलेशन को लेकर, ताकि आप दोनों के बीच में जो लड़ाई झगड़े हैं वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। और जब आप दोनों का बॉन्डिंग स्ट्रांग होगा तब तो एक लाइफ स्टार्ट करोगे ना, तब तो नई बिगनिंग करोगे, तभी तो अपने फैमिली को जाकर बताओगे। और जब आप दोनों के बीच में ही कुछ अच्छा नहीं रहेगा और फैमिली को बता दोगे, फिर देखोगे झगड़ा हो गया, आपके पेरेंट्स अगर देख लिया कि आप दोनों के बीच में झगड़ा हुआ तो वो कभी भी हाँ नहीं बोलेंगे। तो ये चाहते हैं, ये कमिटमेंट देना चाहते हैं, पर ये चाहते हैं कि अगर आप शक करते हो, अगर ये शक करते हैं, सब कुछ भूल कर, मतलब पास्ट की चीज़ें स्पेशली भूल कर जो है, ये चाहते हैं कि आप एक नई शुरुआत करो और मैं भी करूँगा, मैं भी करूँगी, ये चीज़ है। और देखा, मैं आपको बता देती हूँ कि आपके पर्सन क्या सोचते हैं आपके बारे में। ओके, तो यहाँ पे ये चीज़ है कि जब आप इनके साथ होते हो, इनसे बातें करते हो, तो बहुत रोमांटिक रहते होगे, बहुत कमिटेड रहते होगे, बहुत पॉजिटिव रहते होगे, तो ये चीज़ इनको बहुत पसंद आती है। दूसरी बात, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल इस पर्सन को एक्सपीरियंस कराए हो, आप इसको एक मदर जैसा फील कराए होगे। हो सकता है कि आप इनको ऐसा फील कराते हो ना कि जैसे कोई आपसे ज़्यादा इस पर्सन को प्यार नहीं कर सकता। ये भी एक रीज़न है कि ये पर्सन आपके ऊपर लट्टू है, फ्लैट है और ये पर्सन आपसे दूर नहीं होना चाहते। इनको ये पूरी तरह पता है कि आप ही वो पर्सन हो जो कि इनको एक रोमांटिक रिलेशनशिप दे सकते हो, आप इसके रिलेशनशिप के हर एक ड्रीम्स को फुलफिल कर सकते हो। और इनको ये भी पता है कि आप ही वो पर्सन हैं जो कि इनके साथ लॉन्ग लास्टिंग रिलेशनशिप निभा सकते हैं, डीप कनेक्शन फील कर पाते हैं ये पर्सन आपके साथ। ये सारी चीज़ें इनको बहुत अच्छी लगती हैं आपके अंदर। हो सकता है कि इस पर्सन को आपने बहुत बार हैंडल किया है, बुरे सिचुएशन से बाहर निकाला है, या फिर हो सकता है अगर आपने फाइनेंशियली भी हेल्प नहीं किया है तो बहुत मोटिवेट किया है इस पर्सन को। कैसे ऐसे पर्सन आपको भूल सकते हैं? नहीं भूल सकते। ये पर्सन आपके साथ फ्यूचर चाहते हैं और ये पर्सन आपके अंदर ऐसा भी देखते हैं कि आप बहुत वार्म, बहुत ज़्यादा जेंटल, बहुत kind, down to earth person हो, ठीक है। कोई भी काम करते हो ईमानदारी के साथ करते हो। दूसरी बात, हो सकता है कि आप इसके काम में भी बहुत ज़्यादा इसको सपोर्ट करते हो, ये भी इनको बहुत पसंद है, ठीक है। हो सकता है कि ये पर्सन आपको किसी एजुकेशन प्लेस पे, मतलब क्लासेस इंस्टीट्यूट में मिले होंगे या फिर किसी ट्रेनिंग के दौरान मिले होंगे, ठीक है। हो सकता है वर्क प्लेस पे ये पर्सन मिले हैं। तो ये पर्सन जो है ना आपसे बहुत प्यार करते हैं, आप भी इस पर्सन से बहुत प्यार करते हो। और इनका इंटेंशन अगर जाना चाहे तो ये चाहते हैं कि एक मैजिकल चेंजेस हो, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पे ये पर्सन आपको एक बहुत पैशनेट पर्सन, बहुत चार्मिंग पर्सन नोटिस करते हैं, ठीक है। ब्रिलियंट का दो बार कार्ड आया है, यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है कि आप शार्प माइंडेड बहुत हो, हो सकता है कि इस पर्सन ने आपसे बहुत बड़े बड़े झूठ बोले होंगे और आपने ना कहीं ना कहीं से खोज के, इंक्वायरी करके, देख के निकाल लिया होगा कि देखो, और इस पर्सन के सामने रख दिया होगा, देखो तुम मुझसे झूठ बोल रहे थे, तुम मुझसे झूठ बोल रही थी। तो जब आपने ये चीज़ किया होगा तो वो हक्के बक्के रह गए होंगे कि आपने ये सारी चीज़ें कहाँ से फाइंड आउट कर लिया, आपने इस पर्सन को कहाँ से पकड़ लिया, आपने इस पर्सन की चोरी को कहाँ से पकड़ लिया। तो ये सारी चीज़ें आपके पर्सन जब आपकी तरफ से देखे होंगे, जब आप इस पर्सन को रंगे हाथों पकड़े होंगे ना, तो फिर ये पर्सन हक्के बक्के रह गए होंगे। उस टाइम से ये सोच रहे होंगे कि आप बहुत शार्प माइंडेड हो, बहुत तेज हो, बहुत तरार हो और आपसे थोड़ा बच के भी रहना चाहिए, ऐसा भी ये पर्सन सोचते होंगे। तो हो सकता है कि पर्सन उस टाइम से और भी बहुत ज़्यादा आपको वैल्यू देने लगे हैं, क्योंकि आपको ये पर्सन बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट मानते हैं। और ये पर्सन हमेशा से चाहते थे कि मुझे ऐसे पर्सन मिले जो कि काफ़ी टैलेंटेड हो, जो कि प्रॉब्लम को बहुत अच्छे से सॉल्व कर लें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके पर्सन अंदर देखते हैं आपके। उसके बाद आपकी थोड़ी ड्रामेटिक एनर्जी है, आप थोड़े पोइटिक टाइप पर्सन हो, थोड़े उदास से रहने वाले पर्सन, ठीक है, थोड़े से परेशान से रहने वाले पर्सन उस टाइम मिले होंगे तो ज़्यादा अट्रैक्ट कर गए होंगे आप इस पर्सन को। ऐसी भी चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है, क्योंकि जब आपकी खूबसूरती आपके दुख के साथ मिली होगी, ये दोनों कॉम्बिनेशन बहुत डेडली कॉम्बिनेशन इस पर्सन को हो सकता लगा होगा। और जब ये पर्सन आपके उस चीज़ चेहरे को, उस फीलिंग को, चेहरे पे जो आपकी फीलिंग है, गहराई को देखे होंगे, तो वो सोचे होंगे कि नहीं, मुझे उसे और जानना है, मुझे इसे और समझना है, मुझे इसके प्रॉब्लम में शामिल होना है, इसको सॉल्व करना है, इसे ठीक करना है। तो ये चीज़ है। देखिए, वंडरफुल फ्यूचर अभी आप लोगों का हो सकता है, फ्यूचर वंडरफुल हो सकता है, लेकिन अभी देखा जाए तो उतना वंडरफुल नहीं है। और हो सकता है कि आप भी गिव अप करने का कभी-कभी सोचते हो, ठीक है, लेकिन उम्मीद है और ये उम्मीद जो है बहुत आगे लेकर जाएगा। जैसे कि आप हो सकता है कि ठंड के टाइम में कुछ लकड़ियाँ वगैरह जलाते होंगे तो छोटा सा ही आग होता है, है ना, छोटा सा ही होता है, लेकिन वो फैलता चला जाता है, फैलता चला जाता है, बड़ा हो जाता है, फिर बहुत अच्छे से वो जलता है लकड़ियाँ। तो वही चीज़ है कि अभी जो है आप दोनों के बीच में छोटी सी फायर है, वो बढ़ते चली जाएगी, जितना एफर्ट लगाओगे उतना ज़्यादा वो बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। देखते हैं कि और भी आपके पर्सन आपके अंदर क्या नोटिस करते हैं, क्या फील करते हैं आपको लेकर। So please God give me accurate message for my dear viewers. सबसे पहले कार्ड है a women holding a coin. तो देखिए यहाँ पे ये चीज़ है कि हो सकता है कि आप फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होंगे, हो सकता है कि आपका खुद का जॉब हो, आप वर्क करते हो, तो ये चीज़ इनको बहुत अच्छा लगता है कि आप हार्ड वर्किंग हो, आपका खुद का कुछ एम्बिशन है, ड्रीम है, आप वैसे पर्सन नहीं हो जो कि बैठे रहने वाले पर्सन हो। और इनको वो पसंद भी नहीं है कि मुझे कोई ऐसी वाइफ मिले या फिर मुझे कोई ऐसा हस्बैंड मिले जो कि कुछ काम ही ना करता हो, जो बैठा रहे, तो ऐसा नहीं है।
ये चीज़ इनको बहुत अच्छा लगता है। दूसरी बात, आप कुछ पर्पल कलर के, ब्लैक कलर के ड्रेसेस में इनको बहुत अच्छे लगते हो। उसके बाद यहाँ पे ऐसा लगता है कि अगर आप कुछ फ्लोरल प्रिंट के ड्रेसेस पहनोगे तो उसमें भी बहुत अच्छे लगोगे, ठीक है। और आप एकदम एक गुलाब की तरह, गुलाब के फूल होते हैं ना, फ्लावर्स की तरह बिल्कुल सॉफ्ट से पर्सन लगते हो, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके जो पर्सन, उनको ऐसा लगता है कि आप काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश एंड काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न पर्सन हो, ठीक है। और कभी-कभी इनको इन्फीरियर भी फील होता होगा आपके सामने। हो सकता है कि इनके पास जॉब ना हो या फिर हो सकता है कि आपके पास जॉब है तो इनको थोड़ा इन्फीरियर फील होता है। हो सकता है कि आप इनको हमेशा गिफ्ट करते हो, कुछ कुछ देते रहते हो, हेल्प करते रहते हो और इनको बहुत ख़राब लगता है कि मैं तो कुछ नहीं कर पाता इसके लिए। तो इस तरह की फीलिंग इस पर्सन के मन में आती रहती है। और क्या सोचते हैं, मतलब आप इस पर्सन को एक क्वीन की तरह लगते हो, एक किंग की तरह लगते हो, उसमें कोई शक नहीं है। और क्या है देख लेते हैं। The thinking man, okay so the thinking man आपको ये बता रहा है कि आपके जो पर्सन है उनको ऐसा लगता है कि आप बहुत ओवर थिंकिंग वाले करने वाले पर्सन हो। दूसरी बात ऐसा है कि एक तरफ ये सोच रहे हैं कि आप बहुत ओवर थिंकिंग करते हो और कहीं ना कहीं ये खुद भी बहुत ओवर थिंकिंग करते हैं आपको लेकर, इस रिलेशन को लेकर। हाँ, दोनों में अंतर यह है कि आप पॉजिटिव नहीं ओवर थिंकिंग करते हो, आप निगेटिव ओवर थिंकिंग करते हो, ठीक है। आप ज़्यादा निगेटिव सोचते हो कि मुझे छोड़ कर चला जाएगा या मुझे बीच मझधार में छोड़ देगा, छोड़ देगी, इस तरह की चीज़ें आपके मन में चलती है। लेकिन ये क्या सोचते हैं, इनके मन में कुछ ऐसा चलता है कि आप हमेशा इनके साथ होंगे, हमारा फ्यूचर ब्राइट है, अगर कितने भी तकलीफ़ें आ रही है फिर भी हम लोग साथ मिलके झेल लेंगे। तो इस तरह का इनका सोच है। हो सकता है कि आप मैरिड हो, वो भी मैरिड है, तो भी हो सकता है बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो, फिर भी होप बहुत है इस पर्सन के मन में, ठीक है, ये चीज़ है। और देखते हैं कि क्या इन्फॉर्मेशन है। बहुत स्मार्ट होंगे आपके पर्सन, बहुत हैंडसम टाइप मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। हो सकता है कि इनके ऊपर और भी लड़कियां फिदा होंगी, चाहती होंगी कि मेरे हो जाए, मेरे हो जाए, ऐसा चलता रहता होगा कंपटीशन, ठीक है। तो आपके मन में और भी बहुत डर रहता होगा। हो सकता है कि इनके फ़ोटोज़ वगैरह को बहुत ज़्यादा लाइक किया जाता होगा तो और भी आप घबरा जाते होंगे। ये भी चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वैसे और आपके पर्सन क्या सोचते हैं आपको लेकर? Wow, that's great, angel of love. देखिए कहीं ना कहीं बहुत सारे लोगों से हो सकता है इन्होंने प्यार किया हो, रिलेशनशिप में आया हो, या फिर कोशिश किया होगा कि चलो प्यार करके देखते हैं क्या होता है, कुछ समझ में नहीं आया होगा, मतलब कुछ क्लियरिटी नहीं मिली होगी। हो सकता है एक्सपीरियंस किया होगा, लेकिन वो क्लियरिटी, वो एक्सपीरियंस नहीं मिला होगा जो आपके साथ इन्होंने एक्सपीरियंस किया है, ठीक है। ये डेडिकेशन जो आपने दिखाया है ना, इनके दिल को जीत लिया है। तो वो डेडिकेशन, वो डिटर्मिनेशन, जो डिवोशन से आपने इस पर्सन को लव किया है, ये पर्सन भूल नहीं पाते हैं। हो सकता है इन्होंने धोखा किया है आपके साथ, धोखेबाजी की है, गलती की है, तो उस पर्सन, उस सारी चीज़ों का इस पर्सन के मन में क्या है, अफसोस है।
शर्म भी है, सोचते हैं कैसे मैं जाऊँ इसके सामने, कैसे माफ़ी मांगूँ, तो इस तरह की चीज़ें इस पर्सन के मन में चलते रहती है। अफसोस है, लेकिन हाँ ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं। ये पर्सन अगर इंटेंशन देखा जाए तो ओ माय गॉड, डोर टू रोमांस का कार्ड आ चुका है। ये पर्सन आपके साथ रोमांस करना चाहते हैं, रोमांटिक कनेक्शन बनाना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को आपके साथ बिताना चाहते हैं, अपनी पूरी खुशियाँ जो है आपके ऊपर निछावर कर देना चाहते हैं, ठीक है। आपके लिए बहुत बहुत कुछ करते हुए दिखाई दे रहे हैं, कुछ हो सकता है ज़रूर ही करेंगे। देखिए कॉर्नुकोपिया का कार्ड है एंड ट्विन फ्लेम बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे। मुझे यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट लोग ट्विन फ्लेम कनेक्शन वाले दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे हो सकता है कि आपके पर्सन कभी-कभी आपको छोड़ कर चले जाएंगे, हो सकता है कभी किसी और में इंटरेस्ट दिखा दे, कभी किसी और के साथ रिलेशनशिप में चले जाए, ऐसा आपकी तरफ से भी हो सकता है। लेकिन आप दोनों ही मिलोगे, आप दोनों का ही फ्यूचर होगा। मुझे तो यहाँ पे लग रहा है कि जितना झूठ नहीं बोलना था उतना झूठ इस पर्सन ने आपसे बोला है, लेकिन फिर भी आपके साथ ही होके वो अच्छा फील कर पाते हैं और आप भी उन्हीं के साथ होके अच्छा फील कर पाते हो। ऐसी एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। ऑल राइट, और क्या इन्फॉर्मेशन है? कॉर्नुकोपिया का कार्ड है, फ्यूचर ब्राइट हो सकता है। वैसे मैं कार्ड स्पेशल कार्ड्स लेकर आपको बताऊंगी। देखिए कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड है। कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है कि अगर आपका कोई लीगल केसेस वगैरह चल रहा है, डिवोर्स वगैरह चल रहा है, तो जब तक आप उस डिवोर्स से निकलोगे नहीं, इस पर्सन के आप नहीं हो सकते, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। हो सकता है कि इनका कुछ डिवोर्सेस का केसेस वगैरह चल रहा है, तो जब तक इनका खुद का डिवोर्स नहीं होगा वो पर्सन आपके कभी नहीं हो सकते, ये हो सकता है। तो जब इनका डिवोर्स हो जाएगा, और ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ी बात है डिवोर्स होना, हो जाएगा ईजिली है, ईजिली डिवोर्स हो सकता है, मे बी सिक्स मंथ के अंदर डिवोर्स वगैरह हो जाए, उसके बाद ये पर्सन आपके हो जाएंगे, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, बहुत अप्स एंड डाउन्स आएंगे इस रिलेशन में, ठीक है। कभी आप डिमोटिवेट हो जाओगे, कभी ये डिमोटिवेट हो सकते हैं, लेकिन दोनों एक, एक ज़रूर हो गए, ज़रूर हो गए। मैं प्रे ज़रूर करूँगी आप लोगों के लिए। देखते हैं क्या सोचते हैं आपके पर्सन। देखिए आप जो है बहुत ज़्यादा जेलस भी फील करते हो, जैसे कि हो सकता है कि ये अगर किसी और के साथ होते हैं, किसी और से बातें करते हैं, या मैरिड पर्सन है तो अपने पार्टनर के साथ रहते होंगे, तो आपके मन में बहुत सारी ऐसी बातें चलती रहती होंगी कि वो क्या कर रहे होंगे, क्या साथ में होंगे, कहीं एक तो नहीं हो गए, तो मन में ना बहुत ज़्यादा आपका कन्फ्यूज़न चलते रहता है और ये सारी चीज़ें इनको पता है। तो ये आपको एक तरीके से रिलैक्स फील कराना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आपकी जो अंदर के एनवी है, जेलस है, वो तुम्हें ही खा जाएगा, वो ऐसा आपको बताना चाहते हैं। तो वो चाहते हैं ना कि जितने भी तुम्हारे जेलस है या एनवी है उसको ख़त्म करो, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा हूँ, मैं किसी और के बारे में नहीं सोचता, ठीक है। क्योंकि मैंने जो तुम्हारे साथ फील कर लिया है वो मैंने कभी किसी और के साथ फील नहीं किया, तो तुम्हारा प्लेस जो है ना कोई कभी नहीं ले सकता है। जो तुम्हारा प्लेस है वो तुम्हारा रहेगा, और हो सकता है कि और भी एक्सपैंड करता चला जाए, हो सकता है मेरे पूरे दिल पे तुम्हारा कब्जा हो जाए, तो ये भी हो सकता है आपके पर्सन कहते हो। तो ये चीज़ है, मैं देख पा रही हूँ कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा जेलस हो सकता है, इस पर्सन को लेकर। मतलब ये पर्सन किसी और के साथ हो रहे हैं, अगर हंस के किसी और से बातें कर लिए तो हो सकता है आप दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता होगा। हो सकता है कि कमेंट में किसी का रिप्लाई कर दिए, कुछ दिल वगैरह देकर, हार्ट वगैरह देकर, इमोजीज वगैरह यूज़ करके, तो और बहुत तकलीफ होती होगी आपको। तो यहाँ पे यूनिवर्स की तरफ से एक बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन है कि आपको अपने जेलसी पे, गुस्से पे, एंगर पे कंट्रोल करना चाहिए और आपके पर्सन खुद कहना चाहते हैं, ये चीज़ें इनको पसंद नहीं आती आपके अंदर, ठीक है। देखते हैं कि और कैसे व्यू करते हैं आपके पर्सन, क्या चाहते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। This one, this one, okay, that's great. सबसे पहले ये पर्सन आपको लेकर बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है, प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हमारे बीच का जो रिलेशन है उसमें एक ग्रेट इनर स्ट्रेंथ रहे और उसको कोई तोड़ ना पाए। दूसरी बात ये जानते हैं कि आप बहुत केयरिंग हो, बहुत लविंग हो, बहुत सपोर्टिव हो और वो चाहते हैं ना कि हमेशा आप ज़िंदगी भर इसी तरह रहो। और ये चाहते हैं कि हमारे दोनों तरफ से वाइस वर्सा की ऐसी एनर्जी होनी चाहिए। मैं भी बहुत तुम्हें सपोर्ट करना चाहता हूँ, दुनिया की हर एक खुशी देना चाहता हूँ, देना चाहती हूँ, इस तरह से वो कहना चाहते हैं। इनके अंदर बहुत ज़्यादा गिल्ट है, बहुत अफसोस है, इन्होंने जो भी आपके साथ धोखेबाजी, दुख आपको दिया है, तकलीफ़ दी है। लेकिन हाँ, ये पर्सन आपके साथ रिलेशनशिप की नई शुरुआत करना चाहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। हो सकता है कि आपके जो पर्सन हैं इन्होंने बहुत बार आपको ब्लॉक किया है, अनब्लॉक किया है, इस तरह की चीज़ें की हैं, लेकिन फिर भी ये पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा अटैच्ड है और वाइस वर्सा की एनर्जी है, आप भी इस पर्सन से बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो और ये अटैचमेंट ऐसे ख़त्म नहीं होने वाला। देखते हैं कि क्या फ्यूचर हो सकता है आप दोनों का, ठीक है। So please God give me accurate message for my dear viewers, क्या फ्यूचर है इन दोनों का। ओ my God, coming together, and ये कमिंग टुगेदर टू मंथ्स के अंदर हो सकता है। हो सकता है कि कोई लीगल केसेस आपकी तरफ से चल रहा है, कोई डिवोर्स वगैरह जो भी, वो सब खत्म होगा दो महीने के अंदर। और दो महीने के अंदर आप दोनों रिलेशनशिप मतलब ऑफिशियल कह सकते हैं, उस तरह से आप लोग एकदम पक्के वाले रिलेशनशिप में आओगे। उसके बाद क्या है, ओपन अप। यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है कि आप दोनों जितना खुलकर अपने ज़िंदगी को जियोगे साथ में, उतना शायद आपने कभी जिया भी नहीं है, ठीक है। आप एक दोस्त की तरह भी रहोगे, ठीक है। और जो भी बातें हैं वो सारी चीज़ें आप अपने पर्सन से शेयर करोगे, उनके भी जो भी बातें होंगे, ऑफिस के होंगे, प्रोफेशनल लाइफ, पर्सनल लाइफ, सब चीज़, वो हर एक चीज़ आपके साथ बिल्कुल एक खुली किताब की तरह हो जाएंगे, ओपन अप, सब कुछ बताकर सब कुछ आपको बताएंगे, ठीक है। ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रहा है। और उसके बाद क्या है देख लेते हैं फ्यूचर आप लोगों का। स्प्रेड योर विंग्स आना चाह रहा है कार्ड, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी आपकी बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन भरी होगी जब आप इस पर्सन के साथ होंगे। और देखते हैं कि क्या फ्यूचर है। So please God give me accurate message. ये फाइव डी मैसेज है आपका, ठीक है, यूनिवर्स की तरफ से है। एंड देन यहाँ पे बैलेंस का कार्ड है। सो बैलेंस कार्ड आपको ये बता रहा है कि डेफिनेटली आप दोनों के इस रिश्ते में बहुत ही ज़्यादा बैलेंस होगा, जिसको लेकर आप सोच रहे हो, चाहे आपके क्रश हो या फिर कोई भी हो, अगर दिल की बातें नहीं भी कही गई हैं तो ये सब कुछ आपके लिए फील करते हैं, बहुत डेडिकेटेड हो जाएंगे, पूरा अपना डिटर्मिनेशन दिखाने वाले हैं। देखिए ट्रस्ट होगा, एक नई शुरुआत होगी, न्यू बिगनिंग का भी कार्ड है एंड यहाँ पे ट्रस्ट वर्दी रिलेशनशिप भी होगा। ये पर्सन ऐसे हो जाएंगे, इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, इतने ज़्यादा सीरियस हो जाएंगे, कमिटेड हो जाएंगे आपको लेकर, फेथफुल हो जाएंगे, लॉयल हो जाएंगे, ऑनेस्ट हो जाएंगे कि आप जो है ना इस पर्सन पे ब्लाइंडली ट्रस्ट करना शुरू कर दोगे, ठीक है। और एक चीज़ है कि आपके हेयर इस पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। जिस तरह के भी हेयर स्टाइल आप कर लेते हो बहुत अट्रैक्ट हो जाते हैं ये पर्सन। और देखते हैं क्या फ्यूचर है। Please God give me accurate message. Future क्या है? गिविंग एंड रिसीविंग की एनर्जी है, बहुत फ्यूचर ब्राइट है, बहुत ज़्यादा खुशियाँ हैं, ठीक है। और क्या है देख लेते हैं। यस, चैलेंजिंग टाइम भी है, तो इतने आसानी से आपकी ट्विन फ्लेम आपको नहीं मिलेंगे। मैंने आपको बताया कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन बहुत रेयर भी होता है, बहुत टफ भी होता है। टफ है, जैसे एक एग्जाम यूपीएससी एग्जाम टफ है, वैसे ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन भी टफ है। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं कि यूपीएससी एग्जाम क्लियर नहीं करते, बहुत सारे करते हैं। इट मीन्स कि ट्विन फ्लेम का मिलन भी होगा, डेफिनेटली आप लोग मिलोगे भी। चैलेंजेस आएंगे, लेकिन जितना चैलेंज आएगा उतना ज़्यादा आप दोनों के बीच में ट्रस्टवर्दी बाउंडिंग क्रिएट होगा, बैलेंस बनेगा, ठीक है, और उतना ज़्यादा क्लोज आते जाओगे। और देख लेते हैं क्या इन्फॉर्मेशन है। जस्ट ब्रीथ, टेंशन से फ्री हो जाइए अभी इसी वक्त। वीडियोस को लाइक कीजिए, वीडियोस को क्लेम कीजिए और अपने जो भी इच्छा है कमेंट में लिखिए। और अभी आप बहुत अलाइन हो, इसलिए अपने इस पर्सन को लेकर टेंशन फ्री रहिए, क्योंकि फ्यूचर आप देख सकते हो ज्वाइन स्टेबिलिटी का है एंड सक्सेस एंड ग्रोथ का है। मतलब आप दोनों साथ में बहुत ज़्यादा मस्ती कर रहे हो, स्टेबिलिटी है, सिक्योरिटी है एंड बहुत ज़्यादा सक्सेस एंड ग्रोथ का कार्ड है। मतलब ये रिलेशनशिप बहुत सक्सेसफुल होगा और बहुत ग्रो भी करेगा, ठीक है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपके मन में कोई भी तनाव है, दुख है, दर्द है, प्लीज़ भूल जाइए। मैं नहीं देख सकती इस तरह आपको कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, ठीक है। इतनी ब्यूटीफुल रीडिंग आई है तो उसके बाद तो अब तो परेशान नहीं होना चाहिए, अपने पर्सन को माफ़ कीजिए। एंड यहाँ पे क्लैरिटी ऑफ बिलीफ का भी कार्ड है। सो क्लैरिटी ऑफ बिलीफ आपको ये बता रहा है यही वो पर्सन है जो कि आपको दुख दिए हैं, है ना, पास्ट के टाइम में इतना तनाव दिए हैं, परेशान किए हैं, लेकिन यही वो पर्सन है जिसके साथ आपकी ग्रोथ भी हो रही है, सक्सेसफुल हो रहे हो, ओपन अप कम्युनिकेशन है आपका, एक साथ हो रहे हो, क्लैरिटी यही पर्सन आपको दे रहे हैं, ठीक है, तकलीफ से भी यही पर्सन आपको निकाल रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे ड्रीम कम्स ट्रू, ठीक है, तो आपके जो ड्रीम है वो भी इन्हीं के साथ पूरे हो रहे हैं। तो ऐसा होता है ट्विन फ्लेम कनेक्शन में, कभी वो बहुत ज़्यादा आपको दुख देते हैं, तकलीफ देते हैं, सामने से ऐसा दिखाते हैं कि मैं तो किसी और के साथ हूँ, मैं तो किसी और के साथ इंजॉय कर रहा हूँ, मैं तो किसी और के साथ बातें कर रही हूँ, लेकिन यही ऐसे पर्सन होते हैं जो कि आपके लिए तड़पते भी हैं, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे होता है। सो देखते हैं कि इनके अनकही बातें क्या हैं जो कि आपको कहना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं। Please God give me accurate message for my dear viewers. क्या है इनकी अनकही बातें? मेरे व्यूअर्स के पर्सन जो हैं, जो इनके दिमाग में चल रहे पर्सन हैं, वो उनके लिए क्या सोच रहे हैं, क्या बोलना चाहते हैं।
I was thinking of you last night, तो ये कहना चाहते हैं कि लास्ट नाइट मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे बारे में सोच रहा था। हो सकता है कि आज रात भी ये पर्सन आपके बारे में ही सोचते रहे, हो सकता है कुछ मैसेज कॉल कर दें, ठीक है। I want to make things right, मैं चाहता हूँ कि सारी चीज़ें अब बिल्कुल ठीक हो जाए, मैं चाहती हूँ कि ये सारी चीज़ें अब एकदम बिल्कुल परफेक्ट हो जाए, सही हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद है I have told my family about you, wow that's great. इससे बड़ी बात क्या होगी, जो इंसान, ठीक है, जो इंसान अपने पार्टनर के बारे में अपने फैमिली को बता दिया, इट मीन्स कि वो बहुत सीरियस है, ठीक है। वही चीज़ यहाँ दिखाई दे रही है। और देखते हैं, तो ऐसा हो सकता है कि लास्ट नाइट जो है ना, आपके जो पर्सन है वो अपने फैमिली में बैठकर आपसे बातें, आपके बारे में बातें की हैं, वो बताए हैं कि मेरी, अ, अ, पार्टनर है, ऐसा वैसा पार्टनर है, जो भी बताया होगा उन्होंने, लेकिन बताया तो है, बहुत सारा बातें किया है इन्होंने अपने फैमिली से और आपके बारे में डिस्कस किया। देखिए फिर से आया है I talk to you lot in my head. So यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है, या तो इन्होंने अपने फैमिली से बातें की हैं, ये भी कार्ड है, फैमिली से भी बातें की हैं बहुत देरी, हो सकता है दो तीन घंटे बैठ के इन्होंने बातें की। उसके बाद जब ये सोने चले गए उसके बाद भी इन्होंने बहुत सारी बातें खुद से की हैं आपको लेकर। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ना कुछ प्लानिंग चल रही है इनके मन में। देखते हैं और क्या फीलिंग हो सकती है इस पर्सन की। Okay, I will never love you another, okay like I love you. So ये कहना चाहते हैं, आपको खुलकर कहना चाहते हैं कि जिस तरीके से मैंने तुमसे प्यार किया है उस तरीके से मैं कभी किसी से प्यार नहीं किया है और ना ही कर सकता हूँ, ठीक है, ये चीज़ है। और क्या इन्फॉर्मेशन है, I choose to be with you, ठीक है। तो ये कहना चाहते हैं कि मैं हमेशा, अगर मुझे कोई मौका दिया जाए कि मुझे किसे चूज़ करना है, अगर एज अ पार्टनर किसी को चूज़ करना है, तो वो कहना चाहेंगे कि मैं तुम्हें ही चूज़ करूँगा। हो सकता है कि मेरे सामने कोई बहुत ब्यूटीफुल मॉडल आ जाए, वो खड़ी हो जाए या खड़ा हो जाए, लेकिन मैं तुम्हें ही चूज़ करूँगा, क्योंकि जो हमारे बीच में बॉन्डिंग बन चुकी है वो अलग है, जो मैंने तुम्हारे लिए फील किया है, जो तुमने मुझे फील करा, करा दिया है वो अलग है, ठीक है। और क्या इन्फॉर्मेशन है, okay, oh my god, I do talk about you. तो बार बार मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके बारे में ना ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा बातें कर रहा है, आपको बहुत याद कर रहा है, आपके बारे में बहुत सारी बातें चल रही हैं, फैमिली से भी बातें कर रहे हैं, फ्रेंड्स से भी बातें कर रहे हैं, और साथ साथ खुद से अकेले में भी बातें कर रहे हैं आपसे ही। और क्या है यहाँ पे, I know I am the one to blame, गलतियाँ ऐसे हुई हैं और इन्होंने अफसोस भी कर लिया है कि हाँ मुझसे गलती हुई है, मुझे माफ़ कर दो। देखते हैं और क्या लव लेटर देना चाहते हैं आपके पर्सन आपको। यहाँ पे ये कहना चाहते हैं you have no idea the pain you have caused me. So ये कहना चाहते हैं कि जिस तरीके से तुमने मुझे दुख दिया है, दर्द दिया है, ठीक है, वो तुम्हें पता भी नहीं होगा कि, कि मुझे कितना तकलीफ दे रहा है, ठीक है, ये चीज़ कहना चाहते हैं आपके पर्सन। अब देखिए ज़रूरी नहीं कि सिर्फ आपको ही तकलीफ हुई हो, आपके पर्सन को भी हो सकता है हुआ हो, ठीक है। All right, I forgive you, तो ये कहना Forgiveness का कार्ड भी है एंड यहाँ पे भी कार्ड है। तो ये कहना चाहते हैं कि अगर आपसे कुछ गलती हुई होगी तो ये आपको माफ़ कर रहे हैं, ठीक है, और ये चाहते हैं, आपसे माफ़ी भी मांग रहे हैं, अगर मुझसे कुछ गलती हुई है तो मुझे फिर से एक नया चांस दो, मुझे माफ़ करो, ऐसा कहना चाहते हैं आपके पर्सन। और एक लास्ट कार्ड है, वो है आपका Okay, I am tired of crying and hurting over you. तो देखिए सबसे पहली बात, ये बहुत ज़्यादा इस चीज़ से एग्जॉस्ट हो चुके हैं कि हमारे बीच में सिर्फ और सिर्फ झगड़ा, एक दूसरे को हर्ट करना, एक दूसरे को रुलाना, ये चलता आया है, ठीक है। तो ये चीज़ से वो फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं और ये चाहते हैं कि हमारे बीच में एक नई शुरुआत हो। और इन्होंने आपको दुख दिया है, इनको पता है, और ये खुद बोल रहे हैं कि मैं हूँ जिस पे ब्लेम लगना चाहिए इस चीज़ का, जो कि मैंने तुम्हें हमेशा रुलाया है, मैंने तुम्हें हमेशा हर्ट किया है, मुझे इसके लिए माफ़ करो। तो इस तरीके से ये पर्सन आपके कहना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि आप एक नई शुरुआत करो, उनका रिप्लाई करो, कॉल मैसेजेस करो, ठीक है, पहल करो, ऐसी चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही है। सो होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेम्बर बन जाइए, क्योंकि इस तरह की डिटेल रीडिंग मैं आपके लिए लेकर आती हूँ, ठीक है। तो अपना छोटा सा एफर्ट दिखा सकते हो फैमिली मेम्बर बन के और सब्सक्राइब करके। और राइट Personal Reading के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है। ओके, सो चलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और अपने पूरे फैमिली का भी।